हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल khushhal zindagi में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं armaan malik की वाइफ kritika malik के बारे में, और इस वीडियो में हम खास बात करेंगे उनकी प्रेगनेंसी से जुड़ी खबरों के बारे में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो फेमस यूट्यूबर armaan malik आए दिन चर्चा में रहते हैं और armaan अपने काम से ज़्यादा अपनी दो दो शादियों को लेकर लाइमलाइट में रहते हैं। armaan ने दो शादियां की हैं और उनकी पहली पत्नी का नाम payal malik है और दूसरी के नाम kritika malik है। और फिलहाल यूट्यूबर की दोनों पत्नियां प्रेग्नेंट हैं और खबर उड़ रही है कि armaan malik की पत्नी kritika ने बेटे को जन्म दिया है। और ऐसे में सोशल मीडिया पर फैल रही इस खबर का खुद payal malik ने रिएक्शन दिया है और क्या कहना है उनका, चलिए आपको बताते हैं। तो kritika और payal malik ने अपने ब्लॉग में अपनी प्रेगनेंसी के बारे में बात की थी और पायल ने एक किस्सा सुनाते हुए कहा था कि मैंने अपने बेटे चीकू को स्कूल भेजा था, तभी गेट के बाहर बेल बजी और मैंने गेट खोला और हमारे पड़ोसी बाहर खड़े थे और उन्होंने कहा बधाई हो, लड़का हुआ है। तो मैंने उनको कहा अभी नहीं तो मेरा सातवां महीना चल रहा है। फिर अंकल कहते हैं कि न्यूज़ आ रही है और मैंने कहा अंकल सारी फेक न्यूज़ है। पायल आगे कहती है क्योंकि हम घर के बाहर ज़्यादा नहीं जाते हैं और घर के अंदर ही व्लॉग शूट होता है, इसलिए इन पड़ोसियों को ऐसा लगता है कि हमारी डिलीवरी हो गई है। और आप लोगों को खुद सोचना चाहिए कि सातवां और आठवां महीना इतना क्रूशियल होता है कि इसमें डिलीवरी होनी ही नहीं चाहिए। और armaan malik की दोनों बीवियां आईवीएफ तकनीक से एक साथ प्रेग्नेंट हुई हैं और दोनों की प्रेगनेंसी इस समय में चर्चा में है। और ऐसे में लोग दोनों ही होने वाले बच्चों को लेकर तरह तरह के कयास लगा रहे हैं। और पायल और kritika की माने तो लोग चंद व्यूज़ के लिए उनके और उनके होने वाले बच्चे के बारे में गलत बातें बोल रहे हैं। और कोई कह रहा है कि पायल ने बेटे को जन्म दिया है तो किसी ने कहना है कि प्रीमेच्योर डिलीवरी हुई है। और इन अफवाहों को रोकने के लिए दोनों को सबके सामने आकर अपनी बात रखनी पड़ी। तो आज बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें।